Hello friends, welcome to Krishna Creation. जैसा कि शादियों का सीज़न शुरू हो चुका है और हम सभी को Designer Blouse चाहिए होते हैं, तो आज मैं आपको ब्लाउज़ के बैक में ये डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। इसे आप बहुत ही आसानी के साथ बना सकती हैं और ये बहुत ही ईजी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो देखिए, ये ब्लाउज है और इसमें डिज़ाइन डालने के लिए मैंने ये गोल्डन कपड़ा लिया हुआ है जो सिर्फ आपको पच्चीस सेंटीमीटर चाहिए और इसे आप अपनी पसंद के हिसाब से किसी भी रूप में कट कर सकती हैं, जैसा आप बनाना चाहें। तो मैंने यहाँ पर इसे बेल्ट ब्लाउज में कट किया हुआ है और देखिए पूरे ब्लाउज में जो आसपास से कपड़ा बचता है आप इससे भी इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। यहाँ से स्लीव्स काटने के बाद भी इसमें कपड़ा काफ़ी बच जाता है, तो हम इसे कट कर लेते हैं। ये देखिए, ये बैक का पीस मैंने लिया हुआ है। आप सबसे नीचे एक सेंटर पॉइंट पर कट कीजिए। अब हम यहाँ से इन दोनों पीस को सबसे पहले अटैच करेंगे। तो दोनों कपड़ों को एक दूसरे के ऊपर अपोजिट रखिए और दोनों सेंटर पॉइंट मिलाते हुए हम इसे नीचे से सिलाई लगा देंगे और इसके बाद मैं इसे पलट लूँगी। आप चाहें तो यहाँ ऊपर से भी एक फिनिशिंग की सिलाई लगा सकते हैं। इसके बाद हमको इन दोनों पीस को बिल्कुल अटैच करना है, सेंटर में गला लेना है और आप चाहें तो गले में कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिंपल राउंड नेक लिया है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे अटैच कर लिया है बिल्कुल। अब हम जो ब्लाउज का पीस है उसमें से नेक कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से आप कट कर सकती हैं। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो सबसे पहले आप देखिए कि इसकी शोल्डर की जो पट्टी है यहाँ चौड़ाई कितनी है। ये देखिए चौड़ाई यहाँ पर पौने तीन इंच के करीबन है, तो हम पौने तीन इंच की ही पट्टियाँ कट करेंगे। यहाँ पर देखिए पूरा ब्लाउज़ कट करने के बाद भी इतना कपड़ा बच जाता है। तो हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और करीबन तीन इंच की आपको पट्टियाँ कट करनी है गोल्डन कपड़े की और आपका जो भी ब्लाउज है उस ब्लाउज के कपड़े की। इस तरह से हमने यहाँ पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब आपको इसे इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगानी है, जैसे कि हम डोरी बनाते हैं, पर ये काफ़ी चौड़ी है तो बहुत आसानी से ये सीधी भी हो जाती है। इसके बाद आपको इस पर प्रेस करनी है और जो सिलाई का निशान है उसे सेंटर में लेना है, जिससे कि वो पीछे छुप जाए। अब हम यहाँ पर पट्टियाँ कट करेंगे। तो देखिए हमने वहाँ पर मेज़रमेंट लिया था पौने तीन इंच का। अब यहाँ से मैं पौने तीन या तीन इंच की आप यहाँ पट्टियाँ कट कर लें, क्योंकि जब हम कर्व में डिज़ाइन बनाएंगे तो पट्टियों की लेंथ थोड़ी ज़्यादा चाहिए रहती है। तो आप यहाँ पर इस तरह से ये सारी पट्टियाँ कट कर लें तीन तीन इंच में।
तो देखिए अब हम डिज़ाइन बनाएंगे अपने बैक नेक पर। आपको शोल्डर की सिलाई के लिए हल्का सा मार्जिन छोड़ना है और उसके बाद आपको इस तरह से एक पट्टी सीधी रखनी है और दूसरी पट्टी उस पर इस तरह से तिरछी रखनी है। सिर्फ आपको यही करना है इस डिज़ाइन में। देखिए एक पट्टी हम सीधी रखेंगे और इसके ऊपर दूसरे कलर की पट्टी आपको तिरछी रखनी है। तो मैं आपको यहाँ पर सिलाई करके भी बता रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल आधी पट्टी पर मैंने सिलाई की है और उसके बाद हम इस पर दूसरी पट्टी रख रहे हैं। उसे भी बिल्कुल आधा सिलना है, जिससे कि जब हम इसके ऊपर तीसरी पट्टी रखेंगे तो वहाँ पर जगह रहेगी। और इस तरह से आप एक के बाद एक पट्टियाँ लेते जाएं और इसे सिलते जाएं। ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है और इसे आप सूट में भी बना सकती हैं, तो ये बिल्कुल नेकलेस का लुक देगा। और यहाँ पर जब हम गोल्डन कपड़ा साथ में यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा दिखता है। तो देखिए इस तरह से आपको ये पट्टियाँ लगाना है और जहाँ नीचे राउंड नेक आएगा वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। आप चाहें तो यहाँ पर इस पूरे गले में पट्टियों को पहले आप पिन से लगाकर रख लें और उसके बाद उस पर सिलाई लगाएं, या आप डायरेक्ट भी लगा सकती हैं। तो देखिए जो नीचे कर्व आता है वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इसके पट्टियों की जो मेज़रमेंट है उसमें थोड़ा सा चेंज होगा और उसके बाद आप इसे इजीली पूरे गले में लगा सकती हैं। और यहाँ पर अगर आपकी साड़ी दो कलर की है तो आप वही दो कलर की पट्टियाँ यूज़ करें, ये डिज़ाइन और भी अच्छा लगेगा और आपका ब्लाउज साड़ी से बिल्कुल मैच रहेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरे गले में ये पट्टियाँ लगा ली हैं और यहाँ हमने शोल्डर पर हाफ इंच का सिलाई के लिए मार्जिन भी छोड़ा है। अब इसे अच्छे से आप दबा लें। अब इस पूरी पट्टी पर आपको दो इंच इस तरह से स्केल से निशान लगाने हैं। तो मैं यहाँ पर पूरी पट्टियों पर ये देखिए स्केल से आपको इस तरह से दो दो इंच पर निशान लगाना है। देखिए इस तरह से पूरे गले में निशान लगाने के बाद हम यहाँ पर जो चौक का निशान है उस पर सिलाई लगाएंगे एक। तो देखिए आप बिल्कुल दोनों हाथ से इस पट्टी को अच्छे से आप दबाती जाएं और जो चौक से हमने निशान लगाया है उस पर आपको सिलाई लेनी है और जो पट्टियां लगाई हैं बिल्कुल आप उसे अच्छे से एक साथ दबा लें और वहाँ पर हम सिलाई लगाते जाएंगे। तो इस तरह से पूरे नेक में बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। देखिए मैंने यहाँ पर दो इंच का ही गले का डिज़ाइन रखा है, क्योंकि जब हम स्लीव्स लगाएंगे तो आपके आर्म होल पर भी कपड़ा रहेगा।
तो देखिए इस तरह से सिलाई लगाने के बाद आप अगर नेक पर चाहें तो आप सिंपल पट्टी रखकर अंदर पूरी फोल्ड भी कर सकते हैं या आप यहाँ पर पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा पट्टियां हैं उसे मैं कट कर लेती हूँ। तो इसके बाद हम यहाँ पर एक लेस रखेंगे। लेस की चौड़ाई उतनी होनी चाहिए कि इसका जो जोड़ है ये इस लेस के अंदर छुप जाए। और यहाँ पर आप लेस अगर सॉफ्ट लेंगे जो कर्व हो जाए आसानी से तो आपके गले के डिज़ाइन में बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जो कर्व वाली लेस हो, जो राउंड में अच्छे से फोल्ड हो जाए, उसे ही आप यूज़ करें। तो देखिए इस तरह से आप इसे लगा लें। देखिए एक सिलाई लगाने के बाद हम इस पर दूसरी सिलाई लगाएंगे, जिससे कि जो पट्टियों का मार्जिन है वो बिल्कुल लेस के अंदर ही छुप जाएगा। और यहाँ से मैं इसे दूसरी सिलाई लगा के बिल्कुल लेस को मैं पैक कर दूंगी। तो देखिए इस तरह से एक तरफ से तो हमने इसे लेस से कवर कर दिया है। अब आपको आगे पाइपिंग लगानी है। आप चाहें तो सिंपल पट्टी लगाकर भी फोल्ड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पाइपिंग लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर गोल्डन कपड़े की तिरछी पट्टी ली है और एक पट्टी, उसे हम एक साइड से रखेंगे और जितना सिलाई का हमारा जो पट्टियाँ लगाई थी वो मार्जिन था उसी पर हम सेम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से आपको इसे सिलाई करके अटैच करना है। अब हम इसे पलटेंगे और जो सिलाई का मार्जिन है उसके ऊपर हम इस पट्टी को फोल्ड कर कर एक सिलाई लगा देंगे। हमने इस पट्टी को पहले से फोल्ड करके नहीं रखा था, सिंपल पट्टी लगाई थी और एक और उसके बाद इस सिलाई मार्जिन के ऊपर हमने इस गोल्डन पट्टी को पलटकर सिलाई लगा दी है। इस सिलाई को लगाने के बाद अब आप इसकी पाइपिंग बनाकर लगाएंगे। तो ये एकदम पतली पाइपिंग नहीं आएगी क्योंकि इसके अंदर जो हमने पट्टियां लगाई थी उसका भी कपड़ा है। तो यहाँ पर थोड़ी चौड़ी पाइपिंग आएगी, देखिए इस तरह से, और ये पाइपिंग बहुत ही सुंदर लगेगी। तो इस तरह से आप पट्टी को फोल्ड करते जाएं और इसमें हम पूरी पाइपिंग बनाकर इसे सिल लेते हैं। और देखिए इसका जो लुक आया है, इस तरह से ये नेक तैयार है। बहुत ही अच्छा इसका लुक आता है और आप चाहें तो इसे कुर्ती में या ब्लाउज में किसी में भी इसका डिज़ाइन लगा सकते हैं। तो मैं अब इसे पूरे ब्लाउज को सिलकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये ब्लाउज पूरा सिल चुकी हूँ मैं। I hope आपको ये डिज़ाइन पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Krishna Creation को। Thanks for watching this video.